सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग दोस्तों। UPPSC ESIC nursing officer cut off को लेकर शानदार अपडेट है आप लोगों के लिए। काफ़ी टाइम से मैसेज आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं कट ऑफ को लेकर। जैसा कि आप लोगों को पता है, हमने पिछला वीडियो डाला था कट ऑफ को लेकर, शानदार कट ऑफ का वीडियो रहा था, लेकिन कैंडिडेट का फिर से यहाँ पे कन्फ्यूजन है, वो इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हम दूर करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दोस्तों टोटल इस एग्ज़ाम की अगर हम बात करें टोटल कैंडिडेट की, तो तकरीबन तकरीबन तीन लाख कैंडिडेट ने ये एग्ज़ाम्स दिया है यूपीपीएससी ईएसआईसी का, नर्सिंग ऑफिसर का। इसमें से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने कैंडिडेट ने ये अटेम्प्ट किया है। सबसे पहला मेन मुद्दा ये है कि इसकी जो कट ऑफ है वो कम क्यों रहने वाली है, क्योंकि इस पेपर में दोस्तों वन थर्ड है वो नेगेटिव मार्किंग थी। टोटल कैंडिडेट थे तकरीबन तकरीबन तीन लाख। तो दोस्तों समझाने वाले दोस्तों इसमें बात ये है कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तीन लाख कैंडिडेट में अगर कैंडिडेट ने ये सोच के पेपर किया है कि पेपर है वो बहुत ही लेंथी है, टाइम है उसके पास बहुत ही कम है, क्योंकि आप लोगों ने पेपर दिया है तो आप लोगों को पता है कि जो आपके पास टोटल क्वेश्चन थे वो 120 क्वेश्चन थे, टाइमिंग सॉरी 150 क्वेश्चन थे, टाइमिंग था आपके पास 120 मिनट, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपके पास एक मिनट, यानी कि 60 सेकंड का भी समय आपके पास नहीं था। आप लोगों को 120 मिनट में 150 क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करने हैं, साथ साथ में आप लोगों को गोले भी करने हैं। तो यहाँ पे और साथ साथ में जो इसमें थी नेगेटिव मार्क वन थर्ड, अगर यहाँ पे वन फोर्थ होता तो भी आप लोगों की कट ऑफ है वो थोड़ी सी हाई जा सकती थी यहाँ पे। लेकिन जो कट ऑफ है इस बार कम क्यों जाएगी, क्योंकि कैंडिडेट हैं दोस्तों इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट ने इस वैकेंसी में भाग लिया है। मोस्टली मोस्टली साउथ इंडियन है, नॉर्थ इंडियन है और आ, सभी स्टेट के कैंडिडेट इस वैकेंसी को पार्टिसिपेट किया इसमें। तो मोस्टली तीन लाख कैंडिडेट हैं वो एग्ज़ाम्स दिया है। लेकिन दोस्तों इस एग्ज़ाम में है वो टाइमिंग की वजह से यहाँ पे कैंडिडेट है वो क्वेश्चंस यहाँ पे ज़्यादा कर मतलब आपके पास 120 मिनट है और टाइम है 150 मिनट, एक 150 क्वेश्चंस। तो सीधी सी बात है कि कैंडिडेट है वो जल्दी करना चाहेगा, क्योंकि आपके पास एक क्वेश्चन के पास है 60 सेकंड का भी समय कम है, उसमें आप लोगों को गोला भी करना है। तो आप कैंडिडेट ने मैसेज भी किया है, काफ़ी कैंडिडेट से बात हुई है जो मेरे जानने वाले हैं जिन्होंने एग्ज़ाम्स दिया है, और उन्होंने बताया कि पेपर काफ़ी लेंथी था, पढ़ने में भी थोड़ा लेंथी था, समझने में लेंथी था, क्योंकि क्रॉस मैच वाले वहाँ पे क्या जो क्वेश्चन थे पेपर भी मैंने देखा था। तो इसके चलते कैंडिडेट ने दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट करने की कोशिश करी कि ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे तो हो सकता है कि चांस हो सकता है, लेकिन कैंडिडेट हैं वो तीन लाख के करीब हैं। तो जो कट ऑफ जाएगी, जो मेरिट लिस्ट रहेगी, जो सिलेक्शन होगा वो पॉइंटों में इस बार होने वाला है।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो जनरल की मैंने कट ऑफ बताई थी 170 से 180 के बीच, यहाँ पर कैंडिडेट के मैसेज भी आए कि सर ये कम है, इससे थोड़ी ज़्यादा जाएगी। ज़्यादा अगर प्लस पाँच आप मान सकते हो, यहाँ पे ज़्यादा हो सकती है वन एट्टी फाइव एट्टी सिक्स तक, लेकिन मोस्टली जो जाने वाली है वो 170 से लेके 180 पिचासी तक जा सकती है, लास्ट माइनस एक दो नंबर यहाँ पे हो सकता है। <clears throat> बाकी जो कट ऑफ है दोस्तों वो सेम यहाँ पे रहने वाली है। रिज़ल्ट है वो आप लोगों को जल्द ही देखने को मिल सकता है ESIC का, क्योंकि एग्ज़ाम है वो कंप्लीट हो चुकी है और रिज़ल्ट आने में अभी थोड़ा समय है। बाकी कट ऑफ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं किस प्रकार से आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं और किस प्रकार का आप लोगों का पेपर रहा है। तो I think cut off का वीडियो आप लोगों ने देख लिया है कि जनरल की है, EWS है, OBC है 162 174 तक, SC category वालों का 138 से 147 है, ST वालों का 123 से 136 है और PWD other वालों का 115 से 122। कट ऑफ एकदम सबसे सटीक है, सब विश्लेषण है बिल्कुल एकदम से हमारे चैनल के माध्यम से CHO की हम बताते हैं। नर्सिंग ऑफिसर की हो सकता है दो चार पाँच नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ये नहीं कि भाई इतनी ही जाएगी, ऐसा नहीं है, अनुमानित है, हो सकता है दो चार नंबर ऊपर नीचे हो, लेकिन कट ऑफ दोस्तों इतनी जाने वाली है, क्योंकि कैंडिडेट ने है क्वेश्चंस यहाँ पे ज़्यादा अटेम्प्ट किए हैं, आ, क्योंकि पेपर लेंथी था तो हो नहीं पा रहा था कैंडिडेट से, काफ़ी कैंडिडेट का छूट भी गया है, क्वेश्चन बहुत कम अटेम्प्ट किए हैं किसी किसी कैंडिडेट ने, लेकिन मोस्टली यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, उसके चलते यहाँ पे गलत हो सकता है। और जैसे ही गलत हो जाएगा तो वन थर्ड भी है दोस्तों, ये बात भी आप लोगों को ध्यान में रखनी थी। तो उसके चलते है यहाँ पे मामला थोड़ा डामाडोल सा लग रहा दोस्तों, कहने वाली बात ये है। तो कट ऑफ है वो ज़्यादा नहीं जाने वाली इस बार, कम भी नहीं रहेगी, जो हम हमने बताई है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका पूरा पेज का, और आप लोग जब भी रिजल्ट आए तो बता सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी रिजल्ट की जैसे ही अपडेट होगी ESIC की आप लोगों को ज़रूर चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करें। धन्यवाद।